हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम लोग Micro economics का पहला chapter introduction to micro economics पूरी तरीके से ONE SHOT के अंदर रिवीजन करेंगे। आज ही क्लास में ए टू जेड हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से रिवीजन करेंगे, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखना, डेफिनेटली आपको पूरा का पूरा अच्छे से समझ आएगा। तो स्टार्ट करते हैं class introduction to micro economics one shot revision. सबसे पहले बात करें क्लास, हमारी इकोनॉमी में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर मैं बात करूं class, human wants are unlimited. Human की जो वांट्स है ना वो अनलिमिटेड है, लेकिन उस वांट्स को पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज है वो हमारे पास लिमिटेड है। Human wants are unlimited but resources to satisfy those wants are limited. और रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव यूजेस होते हैं, लाइक लैंड है, a piece of land can be put into various uses. आप घर बना सकते हो, खेतीबाड़ी कर सकते हो, खेतीबाड़ी में भी क्लास अलग अलग तरीके के वेजिटेबल, फ्रूट्स, अनाज आप उगा सकते हो। इतने सारे यूजेस हैं कि क्लास कंफ्यूजन है कि भाई कौन सा यूज करें हम रिसोर्सेज का ताकि आउटपुट सबसे अच्छा हो। ये दोनों के दोनों class above two points are limitations of resources. Resources के दो लिमिटेशन है, पहला वो लिमिटेड है, सीमित मात्रा में है, और दूसरा क्लास उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस हैं। अब किसी भी कंज्यूमर के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आती है इकोनॉमी में वो है स्कैरसिटी, कमी, कि हमारे पास रिसोर्सेज तो लिमिटेड है हमारे पास, लेकिन डिमांड जो है लोगों की वो अनलिमिटेड है। तो अनलिमिटेड डिमांड को लिमिटेड रिसोर्सेज से पूरा कैसे करें, इसी को स्टडी करने के लिए हमें Micro economics पढ़ाई जाती है। Scarcity is the main problem of economy, ध्यान रखना, scarcity is the main problem of economy. Resources limited है, लोगों की डिमांड अनलिमिटेड है, उसे कैसे पूरा करें, कैसे पूर्ति करें, यही सारा कुछ economics के अंदर पढ़ाया जाता है। इसके अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, difference between micro economics and macro economics. अगर हम डिफरेंस के पहले पॉइंट की बात करें, माइक्रो का मतलब क्या होता है? स्मॉल। मैक्रो का मतलब क्या होता है? Large. Micro means small, macro means large. Micro में हम बिहेवियर स्टडी करते हैं क्लास किसी इंडिविजुअल का, किसी एक प्रोडक्ट का। हम किसी एक इंडिविजुअल या किसी एक प्रोडक्ट के बारे में माइक्रो में स्टडी करते हैं, जबकि मैक्रो economics में हम पूरी की पूरी इकोनॉमी को स्टडी करते हैं। इन मैक्रो economics हम होल इकोनॉमी या एग्रीगेट को स्टडी करते हैं। होल इकोनॉमी कह लो या एग्रीगेट कह लो। सब्जेक्ट मैटर क्या है क्लास? माइक्रो के अंदर हम डिमांड पढ़ते हैं, सप्लाई पढ़ते हैं, determination of output and price for an individual firm और इंडिविजुअल प्रोडक्ट। किसी एक कंपनी ने क्या प्राइस सेट किया है, किसी एक कंपनी के बारे में, किसी एक प्रोडक्ट के बारे में पढ़ते हैं, वो माइक्रो है, स्मॉल टॉपिक। मैक्रो के अंदर एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई, इसके अंदर determination of income and employment और जनरल प्राइस लेवल की बात करते हैं मैक्रो के अंदर। अगले पॉइंट की बात करें, माइक्रो है प्राइस थियोरी, जबकि मैक्रो क्या है? Income and employment theory. Micro का एग्जाम्पल है किसी एक कंज्यूमर की इनकम, किसी एक प्रोडक्ट का pricing, study about a single tree in a forest, एक बहुत बड़े जंगल में किसी एक ट्री के बारे में स्टडी करते हो तो वो माइक्रो है, जबकि होल फॉरेस्ट को स्टडी कर रहे हो पर कैपिटा इनकम हो गया, नेशनल इनकम, देश की जीडीपी, जनरल प्राइस लेवल, ये सारी चीजें क्या है क्लास? मैक्रो economics का एग्जांपल है। क्लास ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे मैक्रो economics और उसमें क्लास आप एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई, ये सारी चीजें पढ़ोगे नेशन लेवल पे। ये इंडिविजुअल लेवल पे है, किसी एक कंपनी, किसी एक फैक्ट्री के लेवल पे बात करते हैं तो वो माइक्रो है।
नेक्स्ट टॉपिक इसके अंदर आता है, there are three central problem of economy, what to produce. देश में क्या सामान बनाना है, उसे किस क्वांटिटी में बनाना है, इस डिसीजन को बोलते हैं क्लास व्हाट टू प्रोड्यूस। क्या सामान बनाना है पहली बात, ठीक है, what to produce. And class कितनी क्वांटिटी में उसका प्रोडक्शन करना है, कम भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। आपके पास कौन-कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल है ये भी देखना है, मार्केट में डिमांड किसकी है ये भी देखना है। एक गुड्स का प्रोडक्शन बढ़ाओगे दूसरे गुड्स की प्रोडक्शन कम हो जाएगी because resources are limited. Consumer goods बनाओगे, कैपिटल गुड्स बनाओगे, ड्यूरेबल गुड्स बनाओगे, नॉन ड्यूरेबल गुड्स बनाओगे, ये सारी की सारी बातें आती हैं व्हाट टू प्रोड्यूस में। हाउ टू प्रोड्यूस के अंदर हम बात करते हैं टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन को, जो दो होता है, लेबर इंटेंसिव और capital intensive. In labour intensive use of labour is more than capital यानी कि machinery. In capital intensive use of capital is more than labour यानी कि मशीन का ज़्यादा यूज करते हैं, लेबर कम। अमीर कंट्री कैपिटल इंटेंसिव, गरीब कंट्री लेबर इंटेंसिव। जहाँ पे नौकरियां देने की जरूरत है वो लेबर इंटेंसिव, और यहाँ पे क्लास नौकरियां नहीं छिनती, ये महंगा है ये सस्ता है, ये क्लास आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है। आपके ग्राहक कौन होंगे? रिच लोगों के लिए क्वालिटी प्रोडक्ट हाई प्राइस पे, पुअर और मिडिल क्लास लोगों के लिए low quality product at low price पे आपको बनाना है। आपकी कंज्यूमर कौन डिसाइड होंगे, डिसाइड करना है आपका सामान कौन खरीदेंगे, यहाँ पे कौन सी टेक्निक से बनाओगे, यहाँ पे क्या बनाओगे, ये तीन मेन प्रॉब्लम है। There are three types of an economy. किसी भी इकोनॉमी तीन टाइप में बटी हुई है, डिफरेंट टाइप की इकोनॉमी है। लाइक इंडिया की बात करें, India is a mix economy. America की बात करें क्लास, वो कैसी इकोनॉमी? Market economy. अगर मैं मार्केट इकोनॉमी की बात करूं, इन दिस मार्केट, इसमें मार्केट इकोनॉमी वो इकोनॉमी है जहां पे what to produce, how to produce and for whom to produce, these decisions are taken by the private producers with the objective of profit maximisation. मुनाफा कमाने के ऑब्जेक्टिव से क्या सामान बनाना है, कैसे बनाना है, ये सारा क्लास प्राइवेट प्लेयर्स, बड़े बड़े बिजनेसमैन डिसाइड करते हैं क्लास, इसको बोलते हैं मार्केट इकोनॉमी। और इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है क्लास? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का मेन मोटो क्या है क्लास? प्रॉफिट कमाना। जबकि सेंट्रली प्लान इकोनॉमी यानी सोशलिज्म, जैसे चाइना एक सोशलिज्म है, चाइना क्लास सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करता है, जहां पे what to produce, how to produce and for whom to produce, these decisions are taken by the government with the objective of social welfare. जनहित में, पब्लिक के भलाई में काम करती है क्लास, इसको बोलते हैं सेंट्रली प्लान इकोनॉमी या सोशलिस्टिक इकोनॉमी। जहाँ पे प्राइवेट प्रोड्यूसर्स और गवर्नमेंट दोनों मिलके काम करते हैं उसको बोलते हैं mixed economy. Here the decision related to what to produce, how to produce and for whom to produce are taken by the class taken by both mutual consent of government and private producers. और इनका ऑब्जेक्टिव भी बोथ है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना क्लास, ऑप्टिमम प्रॉफिट व social welfare. Production possibility curve या प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर एक ऐसा कर्व है जो कॉम्बिनेशन शो करता है डिफरेंट प्रोडक्ट, अलग-अलग प्रोडक्ट के combination class which can be, जो क्लास आप अपने गुड्स के अंदर, अपने बजट के अंदर प्रोड्यूस कर सकते हो। It shows the various combination of two goods which can be produce with the given amount of resources. जो तुम्हारे पास रिसोर्सेस है, संसाधन है, उससे तुम्हें दो सामान बनाना है। मेरे पास सौ गज का एक जमीन है, मुझे उसमें क्लास दो अनाज, दो, एक अनाज उगाना है, एक वेजिटेबल उगाना है, तो किस तरीके से हम क्लास इसके अलग-अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। PPC CURVE को <coughs> सॉरी ट्रांसफॉर्मेशन कर्व भी कहा जाता है। ये इसका क्लास डायग्राम है। अगर इसका ग्राफ देखें PPC का, तो यहाँ गुड्स वाई आएगा, यहाँ गुड्स एक्स आएगा, और ये क्या है class concave to the origin, और यहाँ पे अलग-अलग कॉम्बिनेशन आता है।
जो भी कॉम्बिनेशन PPC के ऊपर है इसका मतलब resources are fully and efficiently utilise. अगर कोई पॉइंट बाहर है तो रिसोर्सेज आर क्लास, यानी जो रिसोर्सेज हैं वो आप सही से इस्तेमाल आपने नहीं किया। मैंने क्लास एक वीडियो बनाई थी जहाँ पे कंप्लीट Micro economics के सारे डायग्राम मैंने एक साथ बता रखे थे, आप उसको जरूर देखना क्लास। उसके अंदर ए टू जेड पूरे सिलेबस का हर एक डायग्राम विद एक्सप्लेनेशन मैंने अच्छे से समझा रखा है। अगर अंदर है तो इसका मतलब क्या है, रिसोर्सेज आर अंडर यूटिलाइज, तुमने अपनी कैपेसिटी से कम रिसोर्सेज को इस्तेमाल किया है। अगर हम अजम्पशन की बात करें PPC को बनाने के लिए, resources are fully and efficiently utilise, पहली बात जितने भी रिसोर्सेज है उसको पूरी तरीके से इस्तेमाल किया है। No change in technology, technology में कोई चेंज नहीं है क्लास, और कंज्यूमर की इनकम चेंज नहीं होगी, वो कांस्टेंट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोशिश करना एज इट इज याद कर लेना इसको। Goods X goods Y 0 1 2 3 4 5, और पहला नंबर बस 15 याद रखना। अगर आपका पहला नंबर 15 है तो एक कम करना, फिर 14, फिर 2 कम करना 12, फिर तीन, तीन कम करना 9, फिर 4 कम करना 5, फिर पांचों कम कर देना, वो हो गया क्लास 0। तो गुड्स एक्स गुड्स वाई। अगला है क्लास मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, यानी कि जो इसका फॉर्मूला क्या है, good change in class goods Y change in goods Y upon change in goods X. तो चेंज कितना है क्लास 1 अपॉन ये भी चेंज कितना है 1, फिर यहाँ पे 14 से 12 दो चेंज है, फिर यहाँ पे एक ही चेंज है, तो ये सब तो एक ही है 1 1 1 1, लेकिन यहाँ पे दो चेंज है, तीन चेंज है, चार चेंज है, पांच चेंज। अगर आप देखोगे मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कंटिन्यू बढ़ता चला जा रहा है। आप एक चीज को प्रोड्यूस कर रहे हो एमओसी कंटिन्यू बढ़ता चला जा रहा है। सिर्फ यही रीजन है कि जो PPC का डायग्राम है वो कॉन्केव टू द ओरिजिन बन रहा है due to increase in marginal opportunity cost. PPC is concave to the origin, downwardly sloping है, all combinations on a PPC, इसका मतलब fully utilise resources, point under जो है वो class under utilisation of resources, यानी रिसोर्सेस आर अंडर एम्प्लॉय, और पॉइंट यू जो बाहर का पॉइंट है वो शो करता है कि रिसोर्सेज क्या है क्लास अनअटेनेबल। PPC में शिफ्ट और रोटेशन दोनों होता है। अगर दोनों जगह से रिसोर्सेस चेंज हो रहा है दिस इज कॉल्ड शिफ्ट। तो अगर रिसोर्सेस ग्रोथ हो गए, रिसोर्सेस बढ़ गए तो PPC राइटवर्ड शिफ्ट होगा, रिसोर्सेस घट गए तो PPC लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा। शिफ्ट मतलब अपनी जगह से उठ के इधर आ जाना। चेंज इन टेक्नोलॉजी, नई टेक्नोलॉजी आ गई एक सिर्फ गुड्स एक्स में, तो वाई में कोई चेंज नहीं आएगा, सिर्फ गुड्स एक्स में चेंज आएगा, उसको राइटवर्ड रोटेशन बोलते हैं। और अगर नई टेक्नोलॉजी आपने वाई में इस्तेमाल किया तो वाई का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, एक्स सेम रहेगा, this is called upward rotation. दोनों में चेंज आया शिफ्ट, एक में चेंज आया रोटेशन। एफिशिएंट टेक्नोलॉजी, अच्छी टेक्नोलॉजी का आपने यूज किया दोनों प्रोडक्शन बढ़ेगा, दोनों में आपने यूज किया है बोथ एक्स एंड वाई, दोनों में खराब टेक्नोलॉजी का यूज करोगे तो ये पीछे की तरफ आ जाएगा, इसको बोलते हैं leftward shift. Resources increase in Y, Y का रिसोर्सेस इंक्रीज हो गया और एक्स का डिक्रीज हो गया, तो वाई का आगे चला जाएगा, एक्स का पीछे चला जाएगा, ये इंटरसेक्ट कर जाएगा इसको। और अगर वाई का रिसोर्सेज घट गया है और एक्स का बढ़ गया तो एक्स का आगे वाई का पीछे, ये भी क्लास इंटरसेक्ट कर जाएगा। इसको हम लोग बोलते हैं rotation and shift in a PPC.
नेक्स्ट बात करें opportunity cost, cost of next best alternative. मैं यहाँ पे आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ तो ऑब्वियसली क्लास मैंने कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस किया है। मैं किसी स्कूल में जाके अच्छा पैसा कमा सकता था लेकिन मैंने उसको नहीं कमाया, मैंने अपना खुद का काम चालू किया। तो नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव जो आपने सेक्रीफाइस किया, यहाँ पे दो बातें होंगी। बेस्ट ऑल्टरनेटिव, एग्जाम्पल एक डॉक्टर किसी, आ, किसी हॉस्पिटल में काम करता है, ठीक है, वहाँ पे तनख्वाह मिलती है उसको एक लाख रुपए, उसने उसको छोड़ दिया, अपना खुद का क्लिनिक खोले, वहाँ पे उसको दो लाख की कमाई होती है। यानी कि उस चीज़ को छोड़ा है क्लास इस चीज़ को पाने के लिए, तो जो छोड़ा है वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। दैट इज, आप आज मेहनत कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, आप मस्ती नहीं कर रहे, तो आप सेक्रीफाइस कुछ ना कुछ कर रहे हो इस चीज़ को पाने के लिए, that is called opportunity cost, cost of next best alternative. Marginal opportunity cost क्या होता है? Loss in good Y upon gain in good X, इसे बोलते हैं MOC, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ये कंटिन्यू बढ़ता है, इसीलिए PPC concave to the origin बनता है। Marginal opportunity cost is describe as the rate at which out of goods output of goods Y is to be sacrifice for every additional unit of goods X. हर एक एक्स को पाने के लिए वाई को जो आप सेक्रीफाइस कर रहे हो उसी का रेट जो है उसको बोलते हैं क्लास मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या marginal rate of transformation, MOC. It means loss in output of goods Y for additional unit of goods X. एक एक्स को पाने के लिए वाई को आपने क्लास कितना सेक्रीफाइस किया है, loss in good Y upon gain in good X, इसको क्या बोलते हैं class marginal opportunity cost. PPC के स्केड्यूल में आपने देखा था अभी कि आपने किस तरीके से वाई को सेक्रीफाइस किया एक्स को गेन करने के लिए, पहले एक सेक्रीफाइस, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पांच, और ये लास्ट में जीरो आ जाएगा। इसी वजह से क्लास PPC का एंड इसको टच कर जाता है, क्योंकि ये भी जीरो है क्लास और ये भी जीरो, इसको छू जाता है इसी वजह से, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें schedule of marginal opportunity cost, तो सेम जो PPC का स्केड्यूल है वही same to same marginal opportunity cost का है। नंबर फिर याद कर लो, zero one two three four five, पंद्रह, एक घटाओ फिर दो घटाओ फिर तीन घटाओ फिर चार घटाओ फिर पांच घटाओ। और क्लास यहाँ पे कितना वाई है, वन वाई, वन वाई को छोड़ा वन एक्स के लिए, फिर दो वाई को छोड़ा वन एक्स के लिए, फिर तीन वाई को छोड़ा वन एक्स के लिए, फिर फोर वाई को वन एक्स, फिर फाइव वाई को one X due to increase in marginal opportunity cost. Her additional unit के लिए सेक्रीफाइस जो करते जा रहे हो वो ज़्यादा करते चले जा रहे हो। PPC का जो शेप है वो डिपेंड करता है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के बिहेवियर पे। अगर एमओसी इंक्रीज करेगा PPC concave to the origin. अगर एमओसी कांस्टेंट है, एक एक सेक्रीफाइस किया, एक वाई के लिए एक एक्स सेक्रीफाइस किया, फिर एक वाई, फिर एक एक्स, फिर एक वाई, फिर एक एक्स, यानी PPC बनेगा स्ट्रेट लाइन। अगर एमओसी फॉल्स हो रहा है, पहले चार सेक्रीफाइस किया वाई को, four Y one ratio one X, three Y ratio one X, two Y ratio one X, अगर ऐसा हुआ तो ये बन जाएगा क्लास आईसी की तरह, यानी concave convex to the origin, यानी कि डिपेंड करता है शेप किस पे क्लास मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे। एक सवाल बहुत फेमस है एग्जाम का, why PPC is concave to the origin. Class ये पूरा आंसर उसमें लिख सकते हैं क्यों PPC concave to the origin होता है। PPC is concave to origin because of increase in MOC.
More and more unit of one commodity are sacrifice to gain an additional unit of another commodity. हर हर एक एडिशनल कमोडिटी के लिए जो आप सेक्रीफाइस करते चले जा रहे हो। एमआरटी और MOC increases because it is assumed that there is no resources equally efficient in production. हर एक रिसोर्सेज प्रोडक्शन के लिए इक्वली एफिशिएंट नहीं है। All resources are transfer from one goods to another, less and less efficiently resources have to be employed. This raises the cost and raises MRT. MRT बढ़ेगा या मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बढ़ेगा, जिसकी वजह से PPC concave to the origin बनेगा। लास्ट टॉपिक हमारा positive economics, normative economics. Positive economics deal with what is actual condition की बात करता है, जो है उसकी बात करेगा, रियल पिक्चर शो करेगा। normative economics सलाह देता है, it is suggestive in nature, और ये डील करता है व्हाट ऑट टू बी, ये व्हाट इज, ये डील करता है what should be, what ought to be. अगर काफी सारे एग्जाम्पल की बात करें, does the currency devaluation fuel inflation, are oil prices are contribution to slow down, ये POSITIVE की बात करता है, लेकिन ये एक सजेशन की बात करता है। Higher education should be free, should alternative fuels uh, be subsidized, we must try to boost up disposable income. Uh, disposable income मतलब क्या है क्लास, हमारी जो इनकम टैक्सेस के बाद बचती है। Basic health care are citizen should be free. तो यहाँ पे ये बात करता है ऐसा होना चाहिए, ये अच्छा है, ये बुरा है यहाँ। और ये क्लास रिसर्च में बात करता है, जो है वो है, सीधी सीधी बात करता है क्लास की disposable income has decline by 15%। अब ये पिछले चार साल में पंद्रह परसेंट से कम हुआ है, तो ये बात कर रहा है, ये कह रहा है कि इनकम इंक्रीज होनी चाहिए, ये कहीं ना कहीं बात करता है हमें इनकम इंक्रीज करनी चाहिए। Unemployment is more harmful than inflation, unemployment जो है वो बहुत हार्मफुल हो रहा है। तो ये सजेशन की बात चल रही है और बहुत हाई लेवल पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ पे आपको एक्चुअल कंडीशन, जहाँ पे ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ये होगा तो सही होगा, वो normative, ये है, ये है, ये है, ये चीज़ एक्चुअल है, तो ये क्या है क्लास, POSITIVE. तो इस तरीके से POSITIVE normative economics को भी अच्छे से याद करके चलना। एंड फाइनली हमने क्लास ये चैप्टर बहुत ही कम समय में अच्छे से रिवाइज कर लिया। ऐसे ही तुम्हें एक एक चैप्टर ए टू जेड अच्छे से रिवाइज करा दूंगा। बस सपोर्ट दिखाना, अच्छा लगे तो चैनल को लाइक करना, मतलब वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। क्लास ट्वेल्थ का मेरा एक चैनल है जहाँ पे मैं क्लास ट्वेल्थ की पूरी प्रिपरेशन कराता हूँ, Sunil Panda द एडुकेटर करके, आप उसको सब्सक्राइब कर लेना। बहुत ही जल्दी हम उस पर भी क्लास ट्वेल्थ का अच्छे से तीन महीने के अंदर ए टू जेड सब कुछ रिविजन करा दूंगा कंप्लीट और बहुत अच्छे से, ठीक है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय। ऐसे ही वन शॉट जरूर आएंगे आगे भी और आप लोगों को पूरी प्रिपरेशन कराऊंगा, ये मेरी गारंटी है।